हेलो थर्ड क्लास, हम लोग पढ़ रहे थे अपना चैप्टर नंबर ये the lazy gardener, page number thirty six open करेंगे आज, क्योंकि हमने कहाँ तक पढ़ लिया था कि जो ओल्ड वुमेन थी, ओल्ड वुमेन ने क्या दिया था गार्डनर को, एक black seed, small black seed, और कहा था put this seed into the ground and water it, कि इसको ग्राउंड में लगाइए और इसको पानी दीजिए और it will grow very quickly, ये बहुत जल्दी बढ़ेगा और तुम भी बहुत जल्दी रिच हो जाओगे। So guard so the gardener put the seed into the ground, इसलिए इसने गार्डनर ने क्या किया, सीड को ग्राउंड में लगा दिया, मतलब गाड़ दिया, एंड वाटर्ड इट, और उसको पानी दिया, एंड लुक्ड आफ्टर इट, और उसकी बहुत देखभाल करने लगा। The next morning he came to look at it, a little plant began to come out, एक छोटा सा प्लांट निकलने वाला था, निकल रहा था। At the top of the plant there grew a red flower, मतलब जो छोटा सा प्लांट था उसमें क्या लगा हुआ था, एक रेड फ्लावर लगा हुआ था, फूल लगा था। The gardener thought perhaps this red flower shall make me rich, I should pluck the flower. Gardener ने सोचा कि शायद जो रेड फ्लावर आया है यही मुझे अमीर बनाएगा, इसलिए मुझे क्या करना चाहिए, ये फ्लावर को, इस फूल को तोड़ लेना चाहिए। As he put out his hand to pluck the flower he heard the word, please don't pick me. The gardener was surprised. He look down, she saw a little man inside the flower. उसने क्या देखा कि जो छोटा सा मतलब फूल के अंदर क्या है, he saw a little man inside the flower. Flower के अंदर कौन है, एक छोटा सा आदमी है। किसके अंदर, एक फ्लावर के अंदर, ठीक। The little man said, little man ने क्या कहा जो फ्लावर के अंदर से निकला, come on come on, you have a lot of work to do, तुम्हारे पास बहुत सारा काम है करने के लिए। The little man made the gardener water all the plants. Little man ने क्या किया, गार्डनर को सारे प्लांट को काम कर, पानी देने के लिए बोल दिया। He made him sweep all the dry leaves, उसने उसको मतलब जो ड्राई लीव्स थी ना, सूखी पत्तियाँ, उनको हटाने का काम भी बता दिया। He put him to work up five o'clock, पाँच बजे तक उसने काम किया। The gardener looked nice and tidy, अब वो गार-, जो गार्डन था, गार्डन कैसा लगने लगा, अच्छा लगने लगा और साफ़ सुथरा लगने लगा। व्हेन द मास्टर केम, जब मास्टर आया, ही वॉज वेरी हैप्पी, वो बहुत खुश था। But the gardener was very angry and tired, लेकिन अब गार्डनर ने काम किया था तो गार्डनर कैसा हो गया, गुस्सा हो रहा, मतलब उसे बहुत तेज गुस्सा आया और वो थक चुका था। He went to his bed and slept, वो अपनी मतलब सोने के लिए गया और सो गया।
बेड पर गया और सो गया। The next morning the little man woke up early मतलब छोटे से जो आदमी मिला था ना उसे, उसने उसको जगा दिया। Come on come on eat your breakfast अपना ब्रेकफास्ट खाओ hurry up said the little man little man ने कहा, जल्दी जगो जल्दी जगो, अपना ब्रेकफास्ट खाओ, जल्दी करो। The gardener was very angry gardener कैसा था? बहुत ही गुस्से में था। गार्डनर मतलब जो बगीचे की देखभाल करने वाला। ही थॉट उसने सोचा that seed will never make me rich कि जो सीड है, जो उसने सीड दिया था, वो मुझे कभी अमीर नहीं बनाएगा। It is making me work hard ये तो मुझे बहुत ही ज़्यादा मतलब कड़ी मेहनत करने को मजबूर कर रहा है। ये मुझे बहुत थकाने वाला काम कर रहा है। वर्क हार्ड मतलब बहुत ही कठिन परिश्रम कराना सिखाए। I shall grow thin and die मैं पतला हो जाऊँगा और मर जाऊँगा। मतलब उसने सोचा ये मुझे अमीर नहीं बना रहा है, ये तो मुझे कैसा कर रहा है? पतला और मरने जैसा बना रहा है। But now the work didn't seem too hard to him लेकिन अब उसे जो काम था उसका वो उसे कठिन नहीं लगा। He started enjoying the work in the garden उसने क्या किया? अपने वर्क को एंजॉय करना स्टार्ट कर दिया गार्डन में। जैसे टीचर्स आपको काम देती ना होमवर्क वगैरह, कुछ बच्चे सोचते कितना सारा काम है और जब आप करना स्टार्ट कर देते हो तो आपको वो काम अच्छा लगने लगता है, आप इंजॉय करने लगते हो। तो इसमें भी यही बताया है कि जब हमें काम, आपका मास्टर कोई काम देता है, आपकी टीचर कोई काम देती है, आपकी मम्मी पापा कोई काम देते हैं तो हम लोग को लगता है वो काम बहुत टफ है और बहुत ही थकाने वाला है, बहुत ही गंदा काम है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोग को अगर उसको एंजॉय करना स्टार्ट कर देते हैं तो हमें वो कठिन नहीं लगता है। हम लोग वो काम ईजीली करते हैं और सब लोग प्रेज़ करते हैं, तारीफ़ करते हैं तो और अच्छा लगता है हमें, फिर हम और ज़्यादा काम करते हैं। A garden is really a pleasant place to work in he thought. उसने सोचा कि गार्डन तो बहुत अच्छी जगह है जहाँ पे काम करना चाहिए। The gardener began to take interest in his work. Gardener ने क्या किया, स्टार्ट कर दिया अपने काम में इंटरेस्ट लेना। Very soon the garden looked beautiful and many people came to look at it. Garden बहुत सुंदर लगने लगा, बहुत सारे लोग वहाँ पे आने लगे देखने के लिए। What a good gardener you have, every visitor said. और जितने भी विजिटर आते थे, जितने भी लोग आते थे, वो क्या कहते थे कि बॉस के पास मतलब तुम कित, कितना अच्छा गार्डनर है, आपके पास कितना अच्छा गार्डनर है। The king heard about the gardener. राजा ने सुना गार्डनर के बारे में। He summoned him to his palace and appointed him as his head gardener. उसने एक समन मतलब बुलाई, बुलाते हैं ना उसको बोलते समन। उसने बुलावा भेजा और अपने महल में, पैलेस मतलब महल में अपॉइंट कर दिया उसको हेड गार्डनर बनाकर। The gardener was now rich and famous. अब वो रिच भी हो गया और फेमस भी हो गया। कौन? Gardener. But he did not see the little man and the old woman again. लेकिन उसने दोबारा से उस लिटिल मैन को भी नहीं देखा और ओल्ड वुमेन भी नहीं मिली। He always remembered them. लेकिन उसने उन दोनों को ही हमेशा ही याद किया। He always felt grateful to both of them. और हमेशा ही उस उनके प्रति ग्रेटफुल रहा, थैंकफुल रहा। दोनों मतलब कौन? Old woman and little man.
इस कहानी से हमें पता क्या चला? इस कहानी से बस हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें अपने काम को एंजॉय करके काम करना चाहिए। टीचर्स का हो, मम्मा पापा का हो, बड़ों का है, घर का है, अपने रूम साफ़ करने का है, अपने नोटबुक वगैरह लगाने का है, कुछ भी काम है, हमें एंजॉय करके करते हैं तो हमें अच्छा लगता है और वो कठिन नहीं लगता है, जिसकी वजह से हमारी तारीफ़ होती है, हम और अच्छा काम करते हैं, फिर हम अच्छे पर्सन बन जाते हैं। आज के लिए हमारा ये काम ख़त्म हो गया। आप भी पढ़िए, समझ में नहीं आए तो पूछिएगा। Thank you.